एक छोटे से गाव में जहां हर रोज की तरह लोग अपनी दिन्चारे में व्यस्त थे, एक बच्ची थी जिसका नाम परी था। परी अपने नाम के तरह बहुत ही सुन्दर और दिलकश थी। उसका चहरा मासूमियत से चमकता हुआ और उसकी आखे जैसे की किसी के सपनों की जहलक दे रही हो। परी के गाव में एक पुरानी कहानी थी एक छोटे से जहरने की जिसे लोग जादूई जहरना कहते थे। कहानी के मुताबिक अगर कोई वहां जाता और साचे दिल से अपने सपने मांगता तो उनका सपना पूरा हो जाता था। एक दिन परी अपने दोस्त राधा के साथ जादूई जहरने की तरफ गई। राधा प्रक्ति-वादी और प्रक्ति-शील थी जाब की परी सपनों की दुनिया में खोई हुई। जब दोनों जरना के पास पहुँचे, तो राधा ने परी से कहा, परी, ये कहानी तो सच नहीं हो सकती? परी मुस्कुराई और कहा, शायद, लेकिन कोशिश करने में क्या बुराई है? राधा थोड़ा उदास हो गई, लेकिन फिर उत्सा से भरी परी के साथ चली. परी ने जरने की तरफ देखा और अपने दिल में एक सपना देखा. उसने सपना देखा कि उसका गाव खुशियों से भर गया है, हर कोना खिल रहा है, और लोग मुस्कुराहट से जी रही है. कुछ ही पालन में, जैसे की जरने के पानी ने उसके सपने को ग्रहन किया. एक चमक तेज रोशनी बन गई और परी के सपने शुरू हो गए सच होने की दिशा में. गाव में खुशिया फेल गई, लोग मुस्कुराने लगे और परी के सपनों ने सब को प्रभावित किया. परी के सपने मांगे और वो भी प्योर हुँ. इस दिन से परी का गाव एक नए जोश और उत्सा से भर गया. परी और राधा के सपने जादूई जरना की चमक में हर रोज और भी टकटवार बनते गए. इस कहानी से हमें ये शिक्षा मिलती है कि सपने देखना उन्हें सच क करने का प्रथम कदम होता है. और जब हम साचे दिल से कुछ मांगते हैं, तो पूरा ब्रहमन हमारे साथ होता है.